Hi friends, mycomputerskills computer class में आप सभी का स्वागत है। मैं जयपाल सिंह राजपूत। Computer क्लास में आज हम नेक्स्ट यूनिट से पढ़ने जा रहे हैं। यूनिट नंबर है फोर्टी। MS Excel के अंदर इंट्रोडक्शन पार्ट टू लेकर आया हूँ। इसके अंदर आज का जो हमारा टॉपिक है वो है column, row और सेल। इनके बारे में हमें समझना है MS Excel में कि column क्या होते हैं, row क्या होती है और सेल क्या होती है। चलिए मैं आपको MS Excel के अंदर लेके चलता हूँ, फिर यहाँ पर मैं आपको समझाता हूँ क्या होते हैं row और कॉलम्स MS Excel के अंदर। ठीक है फ्रेंड, यह देखिए आपके सामने जो MS Excel का जो एरिया है यहाँ पर आपको मैं दिखा रहा हूँ। ये देखिए हरे कलर में जो आपके सामने नंबर दिखाई दे रहे हैं, जो A B C D E F G से रिप्रेजेंट हो रहे हैं, ये सारे कहलाते हैं column. Column कैसे रहते हैं? जो खड़े होते हैं इनको क्या बोला जाता है? इनको बोला जाता है column. इनको मैं आपको ड्रैग करके दिखा देता हूँ। ये जो मैंने कलर किया हुआ है इनको अपन बोलते हैं column. ठीक है, ये column, इनको हम column के नाम से जाने। ठीक है, और जो ऐसे आड़ी पट्टी हमारे सामने दिखाई दे रही है, जिसको मैं आइडेंटिफाई कर देता हूँ रेड कलर से, ठीक है, इनको बोला जाता है row. ठीक है, इनको बोला जाता है row. अब ये हो गए column और ये हो गए row. इन दोनों के बीच में जहाँ ऊपर से और नीचे से आकर एक डिब्बा बनता है, इस डिब्बे को बोला जाता है सेल। इसको क्या बोलते हैं हम? सेल बोलते हैं। ठीक है, अब सबसे पहले बात ये होती है कि यहाँ बाय डिफ़ॉल्ट मैंने आपको फर्स्ट जो video था वहाँ बताया था आपको कि यहाँ पर MS Excel by default हमें तीन शीट देता है, शीट नंबर वन, शीट टू और शीट थ्री। और हम आवश्यकता अनुसार कितनी भी शीट MS Excel के अंदर यहाँ से हम इसको ले सकते हैं। ठीक है, अब हम ये समझना चाह रहे हैं कि यहाँ पर हमें ये जानकारी लेना है कि MS Excel की एक शीट के अंदर column की संख्या कितनी होती है। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने लिख रखा है इसमें सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी इतनी MS Excel के अंदर एक शीट के अंदर कॉलम्स होते हैं। ठीक है, अब इन column को कैसे चेक किया जाए, तो यहाँ से देखिए मैंने इसको यहाँ से एक सीरियल नंबर दिया हुआ है एक दो तीन चार पाँच छः। ठीक है, यहाँ से आपको पता लग जाएगा कि ये कितना है। तो चलिए मैं आपको लेकर चलता हूँ, और यदि आपको भी आपके computer के अंदर चेक करना है तो आपको क्या करना होगा, यहाँ से कंट्रोल जो आपके कीबोर्ड के अंदर कंट्रोल बटन है, आपको उसको दबाना है और एरो की को दबाना है, ठीक है। कंट्रोल को दबाकर एरो की, फर्स्ट एरो की आपको दबाना है। जैसे आप दबाएंगे तो आप लास्ट में यहाँ पर आ जाएंगे। कहाँ पर आ जाएंगे? सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी पे। तो आपने देख लिया फ्रेंड्स कि यहाँ पर जो column की संख्या है वो है सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी, यानी कि MS Excel के एक शीट के अंदर सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी आपको यहाँ पर रोस में column मिलते हैं, सॉरी, ठीक है। ये देख लिया आपने, ये मैं column ही बताकर आपको अभी लेके आया हूँ, ठीक है। अब मुझे ये पता करना है सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी में देख के आया हूँ, यहाँ पर row की संख्या मेरे पास दस हज़ार दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर दी हुई है। क्या ये row इसके अंदर ठीक है या सही है या गलत है? तो इसको चेक करने के लिए हम वापस वन पर जाएंगे, वन पर कर्सर रखेंगे। कर्सर रखने के बाद आपको क्या करना है कि कीबोर्ड का कंट्रोल बटन है उसको दबाना है और डाउन एरो की को दबाना है, ठीक है। एक साथ में पहले आप कंट्रोल को दबा के रखिए, इसके बाद एक बार आप डाउन एरो की को आपको प्रेस करना है। जैसे आप इसको प्रेस करेंगे सिस्टम आपको सबसे लास्ट में नीचे लाके छोड़ देगा और इसकी संख्या आपको काउंट करके यहाँ पे दिखा देगा। दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर यहाँ पर आपको क्या दिखाई दे रही है, ये आपकी सारी इतनी रोस होती हैं। तो फ्रेंड्स आप देखिए एक शीट के अंदर इतना डाटाबेस आपको यहाँ पर MS Excel की एक शीट के अंदर मिलता है, तो लगभग लगभग आपको तीन शीट पहले से ही यहाँ पर आपको MS Excel के अंदर मिल जाएंगे, जिनके अंदर आप काम कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आप ये भी जानना चाह रहे हैं कि इसके अंदर सेल कितनी होती है, तो आपको क्या करना होगा कि इस टाइप से जैसे मैंने आपको गुणा करके दिखाया है, यहाँ देखिए टॉप में यहाँ पे फॉर्मूला बार के अंदर एक गुणा दिखाई दे रहा है, आपको column और row का इंटू करना है, तो यहाँ पर आपको पूरी सेल्स यहाँ पर आपको मालूम हो जाएगी। तो इस प्रकार से क्या होता है, MS Excel के अंदर आप किसी भी डाटाबेस के अंदर ये डाटा यदि आपको एंट्री करना है, एंट्री कर, एंट्री करना है या डाटाबेस को पेस्ट कॉपी करना है, कुछ भी करना है, तो आप एक बार row और column को देख लीजिए, ताकि आप अपने डाटाबेस को इसके अंदर फिल करने से पहले आपको एक एरिया निश्चित हो जाए कि किस एरिया पर हमें वर्क करना है, कितना वर्क हमारा होना है। तो फ्रेंड्स आज के video में row और column से संबंधित मैंने आपको जानकारियाँ दी है, ठीक है। यहाँ तक आपको समझ में आएगा। नेक्स्ट video में मैं इससे अच्छी और जानकारियाँ आपके सामने लेकर आऊँगा। video अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करना है आपको और चैनल को सब्सक्राइब करना है।